हेलो दोस्तों, कॉरना वाइरस अब सिर्फ चाइना का मैटर नहीं रह गया है डबलो एचो के दवारा इसे ग्लोबल हेल्थ एमर्जनसी डिकलेर करना और फिर इंडिया में एतनी सुरक्षा बरतने के बावजूद भी कॉरना वाइरस का केस पॉजिटिव आना यही इंडिकेशन देता है कि अब हमें पूरी तरह से सतर्क रहना चाहिए मेरी पूरी कोशिश है कि मैं इंडिया में कॉरना वाइरस की अवेर्नेस के लिए हर एक अपडेट और न्यूज आप तक सई टाइम पे पहुचाऊं जो भी इंफरमेशन में आप लोगे साथ शेयर करूँ वो अच्छे से वेरिफाइड और रिसर्च की गई हो ताकि आप उस पे बहुत असानी से रिलाई कर सके तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि कॉरना वाइरस भारत में ना फैल सके तो इसके लिए भारत क्या-क्या कदम उठा रहा है भारत का पहला कॉर्णा वाइरस केस जो चाइना की वुहान उनिवस्टी में पढ़ने वाली केरल की स्टूडेंट जो वाइरस से इंफेक्टेड है उनका इलाज हो रहा है और हालत अभी स्टेबल है साथ ही दिल्ली में भी चाइना से लोटे पांच लोगों में कॉर्णा वाइरस के सिम्टम्स मिले हैं सभी को हॉस्पिटल के आइसोलेशन वाड में रखा गया है इससे पहले भी तीन लोगों पर इंफेक्टेड होने का शक था लेकिन रिपोर्ट्स नेगिटेव आने के बाद उन्हें हॉस्पिटल से रिलीफ कर दिया गया कॉरोना वाइरस को लेकर भारत सरकार ने भी बहुत सार इंतजाम किये है फोरण मिनिस्ट्री ने चीन के हुबई प्रोवेंस से इंडियन स्टुरेंट्स को वापिस लाने का भी प्लान त्यार कर लिया है जिसमें 600 स्टुरेंट्स से कॉंटाक्ट हिया गया है भारत में फ्लाइट के जरिये चाइना के हुबई प्रोवेंस से अपने नागरीकों को भारत वापिस लाने की इजाज़त चीन सरकार से मांगी है पहली फ्लाइट से वुहान और उसके आसपास के इलाकों से लोगों को निकाला जाएगा दूसरी फ्लाइट से हुबई के दूसरे इलाकों से लोगों को भारत लाया जाएगा चीन से इजाज़त मिलते ही आज ही वुहान से ओपरेशन चालू होगा अब भारत में भी इलर्टनेस बढ़ती जा रही है देश की कैपिटल डेली समेट, चन्नाई, बेंगलो और हैदराबाद समेट कई एरपोर्ट्स पे थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है यानि पूरी दुनिया पे इस टाइम कोरना वाइरस चाया हुआ है क्योंकि ये टाइम सेंस्टिव टॉपिक है तो अगर मेरे द्वारा दी गई कोई भी जानकारियो अपसलेट हो गई है पुरानी हो गई है तो प्लीज कमेंट करके आप अपडेट कर दे ताकि सभी तक लेटस्ट इंफरमेशन पहुंच सके अभी जान लेते हैं कि कोरोना वाइरस को लेकर क्या लेटस्ट अपडेट है इस वाइरस से चाइना में 43 और लोग अपनी जान गवाच चुके हैं जिससे की टोटल डेट्स का नंबर 213 हो गया है चाइना और WHO के रिकॉर्ड्स के एकॉर्डिक पिछले 24 घंटों में लगबग 2,000 नए मामले दर्ज किये गए हैं जो दुनिया भर में कुल मिलाकर लगबग 9,800 हो गए हैं मिजोरिटी मामले चाइना के अंदर के हैं 20 अन्य देशों में लगबग 100 केसिस की कंफरमेशन की गई है जैसे ही कॉर्ड़ना वाइरस का इंफेक्शन बढ़ रहा है पानिक भी बढ़ रहा है USA ने भी इसको हेल्थ एमर्जेंसी डेकलेर कर दिया है अमेरिका से चाइना जाने वाले सभी फ्लाइट्स को कैंसल कर दिया है और साथ ही दूसरे देशों के विजिटर्स जिनोंने पिछले 14 दिनों में चाइना ट्रैवल किया है USA ने उनकी एंट्री पे रोक लगा दिये अगर आपको अगले कुछ दिनों में US जाने का प्लान है तो चाइना ट्रैवल ना करें चाइना से चल कर दुनिया में कैसे फैला डेंजरस कोरन वाइरस जिसका खत्रा इंडिया, अमेरिका और साओधी अरब के देशों में फैलता जा रहा है इसके साथ ही पूरी दुनिया पर वाइरस ने अपना कबजा कर लिया है चाइना और हॉंग कॉंग से लोटे लोगों की जांच की जा रही है एरपलिन बोर्ट करने से पहले सेल्फ डिकलिरेशन फॉर्म भरवाय जा रहे है अमेरिका में भी इस कॉरणा वाइरस के साथ केस प्रिपोर्ट हुए है कॉरणा वाइरस फॉर्स टाइम दिसंबर में पकड़ में आया था लेकिन अभी चाइना की बॉर्टर क्रॉस करके बाकी कंट्रीज में फैल रहा है और पूरी दुनिया पर इसका खत्रा मंड़ा रहा है ना ही इसका कोई इलाज है और ये बिमारी कैंसर से भी खतरनाक है काफी जगे पर इसका खत्रा फैल चुका है और कही जगा पर इसका खत्रा फैलता जा रहा है government alert हो रही है और जो सभी health centers है वो पूरे तरीके से इस virus को लेकर monitoring पर है लोगों के test लिये जा रहे हैं और जोड़ शोड़ से इसके इलाज पर research की जा रही है लेकिन इसका कोई भी antidote या vaccination नहीं मिला है पूरा मामला आईए जानते हैं कि क्या है और कहां से ये virus फैला है और control में कैसे कर सकते हैं इसके election क्या है और भारत में पहला case positive report होने के बाद कितना बड़ा खत्रा बन सकता है इस वीडियो को एकदम last तक देखते रहें और अगर आप मेरे चानल पे नए है तो नीचे लाल बटन है subscribe का उसको आप जरूर दबा दे coronavirus से कैसे बचे और क्या-क्या ध्यान हमें रखने चाहिए आए जान लेते हैं सीफूड खाने से बचे और अगर आप भार घूमने जा रहे हैं क्यूंकि यह बैंकॉक में भी दस्तक दे चुका है तो वहां पर सीफूड खाना विलकुल अवाइड करें और अगर आपको खाना ही है तो उसको अच्छे से पका कर ही खाएं विमारी के सिंटम्स वरे लोगों से दूरी बना कर रखें उसके लावा मास्क पहन करी आप घर से भार निकले तो इस coronavirus से आप थोड़ा बच सकते हैं कम से कम 20 सेकेंड के अपने हाथों को साबून और पानी से धोएं और अगर आप जल्दी में हैं या emergency में हैं तो alcohol based sanitizer का इस्तमाल करें अगर आपको खासी आ रही है या चीक आ रही है तो रुमाल का इस्तमाल करें अब यह बात कर लेते हैं कि यह virus फैला कैसे कहां से फैलना शुरू हुआ coronavirus इंसानों तक कैसे पहुँचा इसका अभी तक कोई strong evidence नहीं है लेकिन अलग-अलग companies और media source के अगर claims देखे जाएं तो बड़े-बड़े international medias की report आई है कि December 2019 में यह coronavirus चाइना की वहाँ non-match market से शुरू हुआ था बहाँ बेचे गई जंगली जानवरों में यह virus था और non-match खाने वालों तक पहुँच गया और धीरे-धीरे यह पूरी दुनिया में फैलता जा रहा है Asper the news यह बताया जाता है कि साप से यह virus आया है कोई कहता है मेंडग से virus आया है कोई कहता है चमगादर से यह virus आया है लेकिन अभी तक कोई report confirm नहीं है चाइना के पडोसी देश सिंगापूर थाइलेंड से लेकर Australia अमेरिका तक पहुँच गया है मणने वालों की संक्या लगातार बढ़ रही है थाइलेंड, सिंगापूर, ताइवान, जपान, साउथ कोरिया सहीत कई देशों पे इसमें अपना कबजा कर लिया है और इंग्लाइंड में भी फैल चुका है और हर एक जगा पे कॉरोना वाइरस की चर्चा बहुत तेजी से चल रही है कॉरोना वाइरस के लक्षन क्या है? आखिर ऐसा क्या होता है जब आपको इसके सिंटम्स पता लगते हैं क्या हो सकता है कि ये कॉरोना वाइरस हो? लेट्स टॉक अबाउट लीज़ अगर आपने या आपके किसी नोन ने पिछले एक महीने में चाइना ट्राविल किया है और आपको नीचे बताए लक्षन है तो डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करके टेस्ट करवा लें पहले से बिगड़ जाती है और हर समय ठकान महसूस होती है नीमोनिया की भी शिकायत कॉरोना वाइरस के दुरान रहती है फेफडो में बताया जाता है कि सूजन आ जाती है ध्यान रखें कि अगर आपने चाइना या अफेक्टेट कंट्रीज में ट्रैवल नहीं किया है और आपको ऐसे सिम्टम्स हैं तो कॉरोना वाइरस से घबराने की ज़रूरत नहीं है आपको नॉर्मल खासी जुखाम ही है इससे पहले मैंने पिछली वीडियो में कॉरोना वाइरस को end-to-end explain किया है कि ये क्या है, सिम्टम्स क्या है, कहां से पैदा हुआ और क्या है curable है अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखी तो उसका लिंक में रीचे description box में दिया हुआ है उसको आप जरूर देख ले और awareness फेलाने के लिए इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक पहुचाने में help करो ताकि लोग जो फैले हुई rumors हैं, उन पे ध्यान ना देकर coronavirus के भैवे रूप को समझो और अपना ध्यान रखे और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलें और जब आप सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दे ताकि मेरी सभी नई वीडियो की updates आपको सबसे पहले मिल जाए और कमेंट करकर ये भी बताएं कि आपको ये वीडियो कितने informative लगे मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, until then अपना और अपना को ख्याल रखे, उन्हें धेश सारा प्यार करें Share this video with maximum people, if you care for human life और देखते रहें आश्वेमास किचन